अस्त्र शस्त्र जुटाओ। अब एक स्टूडेंट के अस्त्र शस्त्र क्या होते हैं भाई साहब? तुम्हारा अस्त्र शस्त्र है तुम्हारी एनसीईआरटी की किताब, तुम्हारे क्लास नोट्स, तुम्हारे पीवाईक्यूज और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मूल मंत्र की बात करते हैं। अब जब मूल मंत्र की बात की तो तुम्हारे दिमाग में क्या आ रहा होगा? तुम्हारे दिमाग में ये आ रहा होगा, आ, अभी मजा आएगा ना वीडियो, यही आ रहा है ना जब मैंने मूल मंत्र की बात की, क्योंकि अब मैं मेन बात बताने जा रहा हूं, मोहिनी से दूर रहो। अब ये हंसी वाली बात लग रही है कि मोहिनी कौन है, तो आपने देखा होगा, अच्छा मतलब तुम्हारी भी तैयारी अच्छी नहीं है इसीलिए ऐसे वीडियोस तुम्हें देखने पड़ रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, अगर तुमने विश्वास करके इस वीडियो को ओपन कर लिया है, मुझे पता है इसकी थंबनेल क्या है, क्या देख करके तुम इस वीडियो में आए हो, तो बेटा निराश नहीं होगे, इस वीडियो को लास्ट तक देखना। अब काम की बात तुम्हारे लिए क्या है, पहले तो तुम्हारा बहुत बहुत स्वागत Humanities Adda247 पर, और आपके सामने जो शख्स खड़ा है इसे बोलते हैं Aditya Tiwari. So this is Aditya Tiwari और इंग्लिश मेंटोर। और आज आप लोग इसी चीज के लिए आए हो सारे के सारे कि भाई साहब स्ट्रेटजी बता दो कि कैसे अच्छा स्कोर कर दे half yearly exam में। अब पहले ये जान लो half yearly exam क्या वाकई में इंपॉर्टेंट होते हैं? हाँ वाकई में इंपॉर्टेंट होते हैं। जब कभी टेस्ट मैच खेला जाता है ना तो उसके पहले टी ट्वेंटी खेल लिया जाता है ताकि फॉर्म अच्छी हो जाए। तो अगर फॉर्म अच्छी करनी है अपने बोर्ड को लेकर के तो आपको हाफ ईयरली में अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। इससे अपना कैलिबर पता चलता है कि भाई साहब अपने अंदर कितना जज्बा है, कितने के हम लायक हैं और अभी कितना पुश करना बाकी है, कितना बाउंस करना बाकी है कि हम बोर्ड्स में वो मार्क्स पा सकें जो हमारा परिवार हमसे चाहता है, हम अपने आप से एक्सपेक्ट करते हैं और हमारे दोस्त हमसे एक्सपेक्ट करते हैं। उस चीज को कैसे हम लोग बेंचमार्क को टच कर पाएंगे। ठीक है जी, चलो let's begin with the session, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, आपके काम का है। ठीक है, पहले तो दोगलापन है, क्या क्या दोगलापन है, आपने इनको देख रखा होगा अश्नीर ग्रोवर जी को। तो पहली बात तो जो आपके पास वीडियोस आते हैं, स्कोर 90% इन 10 डेज, ये एक दोगलापन है, है ना। कई सारे वीडियोस मिलेंगे, टॉपर इन 15 डेज, है ना, और भतेरी प्रकार की ज्ञानबाजी जो आपको ये वीडियो बना बना के दे रहे हैं ना, बहुत सारे यूट्यूबर्स और बहुत सारे टीचर्स अगर ऐसा कर रहे हैं, मैं देखता हूं तो बता पा रहा हूं बेटा तुम्हारे जीवन के साथ खिलवाड़ करना है। तुम ऐसे वीडियोस को ढूंढते हो, सर्च करते हो जाकर के और दिख जाता है 90% इन 10 डेज, वो तुमको गोली दिए दे रहे हैं जैसे कि बेटा 10 दिन में कोई 90% नहीं ला रहा। आपकी जो आज की स्थिति है, अगर आप 60% लाए हो इससे पहले वाले एग्जाम में, तो आप ये उम्मीद मत करो कि सीधे 90% आ जाएंगे। बेटा 60 से पहले 80 पहुंचोगे, 75 पहुंचोगे, 70 पहुंचोगे, एकदम से इतना बड़ा जंप नहीं ले पाओगे। कोई मिरेकल हो जाए तो बात अलग की है, वरना आम आदमी के लिए सीधे 60 से 70 से 90 पहुंच पाना, 90 प्लस पहुंच पाना कठिन है, है ना। टॉपर नहीं बन जाता कोई आदमी 15 दिन में, उसके लिए कई सारा समय लगता है। बोर्ड तक आप कर सकते हो, लेकिन अभी मैं देखता हूं कई सारे दो दो दिन तीन दिन, दिन पहले लोगों ने वीडियोस डाले हैं और ऐसा दोगलापन उन लोगों ने छाया हुआ है। तो बेटा इन सब ट्रैप्स में मत फंसो। तुम लोगों ने वो स्टोरी पढ़ी होगी अगर class 12 में हो तुम लोग, the rat trap, तो तुम्हें पता है, ठीक है ना। अच्छा, ये सेशन किन लोगों के लिए भी जान लो, तो ये सेशन 9th, 10th, 11th and 12th उन सभी के लिए है, क्योंकि आप सभी के हाफ ईयरली आने वाले हैं और जहां तक मुझे पता है आपके मिड सितंबर में पेपर होने वाले हैं। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कि आपके एग्जाम कब से शुरू है, ताकि आपकी अच्छी तरीके से हेल्प की जा सके। आगे और भी सेशन है जहां पर आपको बताऊंगा किस तरीके से हेल्प होगी। चलो आगे देखते हैं।
अब आगे देखो तो भैया सीधी बात, नो बकवास। ये सेशन में आपको बकवास नहीं मिलेगी, सीधी बात मिलेगी, दो टूक बात मिलेगी। तुम्हें जो अच्छा लगेगा वो नहीं सुनाऊंगा मैं, जो वाकई में सच है तुम्हें वो पता चलेगा। तो सच क्या है बेटा कि अगर आप स्मार्ट वर्क करोगे और क्या करोगे बेटा, कंसिस्टेंसी के साथ करोगे, वही चाबी है आपकी अनसक्सेसफुल लाइफ को खोलने की, वही चाबी आपके फेलियर को खोलने की, वही चाबी है आपको अच्छे मार्क्स दिलाने की। 90 80 से मुझे फर्क नहीं पड़ता बेटा, तरीका वही है, जो 80% ला रहा है वो शायद पंचानवे ले आएगा, जो 70% ला रहा है वो 85 ले आएगा। तरीका यही करना पड़ेगा, रास्ता यही है आपके लिए, ठीक है ना। भले आप कितने ही परसेंट अभी ला रहे हो, एकदम से तो आप जंप नहीं ले पाओगे। तो क्या है भैया, सीधी बात, सीधी बात इतनी सी है कि स्मार्ट और, और कंसिस्टेंसी करनी पड़ेगी, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करनी पड़ेगी। ये पूरा का पूरा ओवरव्यू मैंने अभी दिया है। अभी आपको मैं टुकड़ों में बातें समझाऊंगा कि आप किन चीजों का ध्यान रखोगे तो आप बेहतर मार्क्स स्कोर कर पाओगे। चलो फोकस ऑन चिड़िया की आंख। आपने अर्जुन को देखा था ना भाई साहब, उसकी नजर हमेशा चिड़िया की आंख पे रही थी, है ना। तो अगर आपको भी पता है कि आपकी चिड़िया की आंख यानी कि जो डेट शीट है वो अगर आ गई है तो डेट शीट में आपको मेंशन होगा कि भाई किस डेट से एग्जाम शुरू है। अगर आपको ये वहां पर मेंशन है किस डेट से एग्जाम शुरू है तो आपको यह भी पता चल रहा होगा कि कहां कहां आपको गैपिंग मिल रही है, किस एग्जाम के पहले आपको गैपिंग मिल रही है। आपको अभी से यह पता है कि कौन से सब्जेक्ट्स आपके वीक हैं, और अगर आपको पता है कौन से सब्जेक्ट्स आपके वीक हैं तो आप उन पर काम कर सकते हो। क्या काम कर सकते हो? उन पर अभी से मेहनत कर सकते हो, क्योंकि अगर उस समय वहां पर कम गैपिंग मिल रही है तो आपको रिवीजन के लिए ज्यादा टाइम नहीं होगा। अगर किसी एग्जाम के पहले तीन दिन की दो दिन का टाइम मिल रहा है तो आप अच्छा खासा टाइम है, आप बारह बारह तेरह तेरह घंटे पढ़ करके, उन दिनों वैसे भी जुनून होता है जब पेपर सामने होता है, पढ़ करके आप कोप अप कर लोगे, अच्छे मार्क्स ले आओगे, ठीक है ना। क्योंकि कुछ एग्जाम्स ऐसे होते हैं जिनमें ज्यादा अंडरस्टैंडिंग की नहीं, रटन विद्या की जरूरत होती है, मेमोराइजेशन की जरूरत होती है। लेकिन कुछ ऐसी सब्जेक्ट्स होंगे, ऐसे सब्जेक्ट्स होंगे जिनमें आपकी अभी कमांड नहीं है, तो उन पर आपको काम करना है। नजर कहां पर होनी चाहिए आपकी, एकदम चिड़िया की आंख पर कि भाई डेट शीट ने किस हिसाब से पेपर दिए हैं, तो पहले हम किन चीजों को कवर कर लें। क्योंकि अगर मान लो पहला पेपर ही आपका इंग्लिश का है या पॉल साइंस का है या फिर बीएसटी का है, तो आपको उस चीज को पहले कवर कर लेना है अगर आपने कवर नहीं किया है। आपका पहला ध्येय होना चाहिए पहला पेपर अच्छे से तैयार हो पहले से पहले, ठीक है। आगे देखते हैं भाई साहब, अस्त्र शस्त्र जुटा लो अपने, है ना। क्या लिखा है, अस्त्र शस्त्र जुटाओ। अब एक स्टूडेंट के अस्त्र शस्त्र क्या होते हैं भाई साहब? तुम्हारा अस्त्र शस्त्र है तुम्हारी एनसीईआरटी की किताब, तुम्हारे क्लास नोट्स, तुम्हारे पीवाईक्यूज और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हर सब्जेक्ट के, चाहे वो पॉल साइंस हो, हिस्ट्री हो, इंग्लिश हो, बीएसटी हो, इकोनॉमिक्स हो, साइंस हो, मैथमेटिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, ये सभी सब्जेक्ट्स के क्या क्या तैयार कर लो, एनसीईआरटी, क्लास नोट्स, पीवाईक्यूज, और ये सब लेकर के बैठो। और जब एक बार पढ़ाई करने बैठे हो तो बेटा चार किताबें लेकर के मत बैठो, केवल एक चीज है ना, चार सेक्शन बना लो कि भाई साहब ये बीएसटी का हो गया, ये साइंस का हो गया, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के ऊपर भाई साहब तुम्हारे पीवाईक्यूज रखे, पीवाईक्यूज के ऊपर क्लास नोट्स, उसके ऊपर तुम्हारी एक रफ कॉपी रखी है, ठीक है ना। दूसरी चीज तुम्हें क्या चाहिए, दूसरी चीज तुम्हें चाहिए तुम्हारा रफ रजिस्टर जिसमें तुम प्रैक्टिस करोगे, एक रफ रफ रजिस्टर खरीद करके रख लो, ये सारी चीजें हैं काम की, है ना। एक पेन लेकर के आ जाओ बढ़िया सा, जिससे तुम अभी से स्मूथ करना शुरू कर दो। पेपर के टाइम पे तुम्हें लिखना पड़ता है और वही लिखने में तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें फ्लुएंसी चाहिए होती है कि लिखते समय तुम्हारा हाथ सही से चले। तो भैया रफ रजिस्टर लेकर के आ जाओ, डेली प्लानर बनाओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली प्लानर क्या होता है? डेली प्लानर यानी कि अब आपको पता है ज्यादा दिन नहीं है, 10-15 दिन 20 दिन बचे हुए हैं, 15 से 20 दिन, तो उस हिसाब से आप डेली वाइज क्या करोगे, अपना आप चार्ट बनाओगे। और अगर आप चार्ट नहीं बना पा रहे हो तो आप अगर मुझसे कमेंट सेक्शन में बोलोगे भैया हम लोगों के लिए आप प्लान, एक चैलेंज प्लान कर दो कि किस तरीके से हाफ ईयरली में अच्छा करें, तो मैं फिर अपने आप से बैठ करके एक स्प्रेडशीट में बनाऊंगा और फिर आपके साथ शेयर करूंगा, अगर आप बोलोगे कमेंट सेक्शन में तो। और क्या करो भाई साहब, मोहिनी से दूर रहो। अब ये हंसी वाली बात लग रही है कि मोहिनी कौन है, तो आपने देखा होगा जब आ, समुद्र मंथन हुआ था, जब विष निकला वो तो शिवजी पी गए थे, लेकिन जब अमृत निकला तब भाई साहब विष्णु जी को बुलाया गया कि ये जो असुर बैठे हैं ये भी मांगेंगे कि हमें भी बांटो। सुर और असुर संग्राम के बाद हुआ था ये सब। तो भाई साहब मोहिनी आई एकदम सुंदर सी छबीली सी, असुर उनके रूप में ही फंस गए और ये जितने भी देवता थे इनको अमृत मिल गया। तो उसी तरीके से आपके आज के समय की मोहिनी क्या है, आपका स्मार्टफोन, आपका ये व्हाट्सएप, आपके लिए क्या मोहिनी है आज के समय में जो आपको डिस्ट्रैक्ट करती है, आपका इंस्टाग्राम, आपका ट्विटर, आपका स्नैपचैट, इन सभी चीजों से दूर रहो। और एक बहुत ही खतरनाक चीज है स्क्रोलिंग। तुम अभी ये वीडियो देखोगे, फिर इसके बाद एक और वीडियो देखोगे जाके, क्या पता कोई और क्या बता रहा है। बेटा जो 90%, 75%, 100% आपको दिलवा रहा है ना एक बार में, वो संभव ही नहीं है। तुमको कोई तरीका बता दे, भगवान आकर के बूटी खिला दें तब जाकर के संभव, उससे पहले संभव नहीं है कि कोई एकदम से तुम्हारे 95% आ जाएंगे, 98 आ जाएंगे। हाँ, अगर तुम पहले से ही 85-90 ला रहे हो तो आराम से आ जाएंगे, 5-7% बढ़ा देना इस तरीके से संभव है, जो दूसरे बता रहे हैं उससे भी संभव है, लेकिन क्या पता 60 से सीधा 90 संभव नहीं है, ठीक है ना। तो इन सब चीजों में मत अपने आप को फंसने दो, मोहिनी के जाल में मत पड़ो, अभी मोहिनी से दूर रहो। इस समय तुम्हें सिर्फ और सिर्फ बेटा अपनी पढ़ाई के आवर्स को बढ़ाना है, और आपका जितना भी टाइम वेस्ट है तुमको पता है बेटा, है ना। जब मैंने बोला टाइम वेस्ट, तुम्हारे दिमाग में आ गया कि तुम गर्लफ्रेंड से बतियाते हो, कि तुम पॉर्न देखते रह जाते हो, कि तुम व्हाट्सएप पे लगे रहते हो, कि तुम स्क्रॉल करते रहते हो, रील्स देखते रहते हो, खुद के वीडियो बनाते रहते हो, व्हाट एवर इट इज, रुक जाओ। पबजी खेलते हो, रुक जाओ अभी थोड़े दिन के लिए, पेपर हो जाए फिर कर लेना। हालांकि अब तो बोर्ड्स तक ही मत करो, पर अभी तो रुक ही जाओ बेटा, ज्यादा दिन है नहीं। आगे देखते हैं कि भैया मेहनत का शॉर्टकट नहीं होता बाबू मुशाय। किसका शॉर्टकट नहीं होता बाबू मुशाय? मेहनत का। अब ये क्यों बोला मैंने? क्योंकि आपको क्या करना पड़ेगा, एक्सप्लेनेशन पर काम करना पड़ेगा। जो भी आपके चैप्टर्स हैं, है ना, जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनके जो भी चैप्टर्स हैं उनके एक्सप्लेनेशन पर काम करना पड़ेगा, उनकी समरी को पढ़ना पड़ेगा, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि यही चीज है जो आपके आगे रोड़ा बनकर के आ जाती है। और परेशान मत हो अगर तुम्हें यह लगता है कि रिवीजन नहीं हो पाएगा भैया, है ना, दोबारा से, और आंसर राइटिंग में दिक्कत होती है, तो परेशान मत हो, भाई है तुम्हारा, और वीडियोस के साथ आऊंगा, लगातार आता रहूंगा जब तक तुम्हारे हाफ ईयरली नहीं हो जाते, तुम्हारे साथ कंधे से कंधा मिला करके मेहनत करूंगा, ठीक है ना। रात को 4 बजे तक पीपीटी बनाई है खूब सारी, बहुत सारी रिसर्च करी है, और अभी सुबह का 6:51 हो रहा है, मैं तुम्हारे लिए वीडियो बना रहा हूं, इसके बाद क्लासेस भी हैं, तो अपन मेहनत कर रहे हैं, तुम भी मेहनत करो, ठीक है ना। और क्या करना भैया, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, वॉच वन शॉट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। वन शॉट्स देखोगे अगर इस समय जब आपके पास बल्क में पेपर आ जाते हैं कि भाई साहब पेपर इस दिन इसका, इस दिन इसका, ओह जी पट गई, हम्म, ठीक है, तो क्या करना पड़ता है आपको, वन शॉट देखोगे तो उससे काफी मदद मिलती है। वन शॉट से क्या फायदा होता है बेटा? वन शॉट से फायदा ये होता है, आप चार पांच घंटे या तीन चार घंटे का एक सेशन देखते हो और उससे आपका वो पूरा का पूरा सब्जेक्ट या पूरा एक सेगमेंट तैयार हो जाता है। ये क्या होता है, टाइम सेविंग होता है, ज्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होता। कभी आप अपने आप को उस तरीके से नहीं रख पाते हो, आप अपना मेंटेन नहीं कर पाते हो डिसिप्लिन, इसलिए वन शॉट आपकी मदद करता है। And keep marking completed chapters, और अपना एक जो तुमने जीपीएस बनाया, जो तुमने अपना प्लानर बनाया है, उसमें मार्क करते रहो कि तुमने क्या क्या पढ़ लिया है। जब तुम उसको मार्क करोगे तो तुमको काफी हेल्प करेगा। किस चीज में हेल्प करेगा? इस चीज को मार्क डाउन करने में, नोट डाउन करने में कि क्या क्या तुम कर चुके हो और क्या बचा है, ताकि तुम उन चीजों पर ज्यादा फोकस कर पाओ। ठीक है भाई, आगे क्या है भाई, अब मूल मंत्र की बात करते हैं। अब जब मूल मंत्र की बात की तो तुम्हारे दिमाग में क्या आ रहा होगा? तुम्हारे दिमाग में ये आ रहा होगा, आ, अभी मजा आएगा ना वीडियो, यही आ रहा है ना जब मैंने मूल मंत्र की बात कही, क्योंकि अब मैं मेन बात बताने जा रहा हूं। चलो, ये है आपका मूल मंत्र। अरे ये तो खाली है, ओह अरे रुको जरा, सबर करो। तो अब देखो भाई, मूल मंत्र की अब मैं बात कर रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट बात है किस तरीके से होगा। हम सभी को पता है क्या, हम सभी को पता है कि तुम्हारे मिड सितंबर से एग्जाम है, है ना, मिड सेप्ट से एग्जाम है। तो मैं मान करके चलता हूं बेटा तुम्हारे पंद्रह तारीख से एग्जाम है, पंद्रह सितंबर से। और अगर इससे पहले या इसके बाद भी शुरू हो रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ताकि मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा कर सकूं। अभी तुम्हारे लिए बहुत सारे वन शॉट्स अपलोड किए जाएंगे, ठीक है ना, बहुत सारे वन शॉट्स अपलोड किए जाएंगे। किससे रिलेटेड बेटा? आपके इंग्लिश से रिलेटेड, हर सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी आपके हाफ ईयरली में आने वाला है, ठीक है ना, हाफ ईयरली से रिलेटेड। और क्या करना है बेटा, आपको ओसवाल की किताब खरीद लेनी है। ओसवाल की किताबें अच्छी आती हैं, उनकी किताब खरीद लो, उनका जो तरीका है, पैटर्न है, उनको पढ़ो, उनमें क्वेश्चंस दिए हैं और किस तरीके से टॉपर की अप्रोच होती है वो भी दी हुई है। और आपको जो हाफ ईयरली है ना, उसको क्या कैसे लेना है बेटा, आपको हाफ ईयरली को एक तरीके से बेटा बोर्ड की तरीके ही लेना है, बहुत ज्यादा लेकिन सीरियस नहीं हो जाना है कि पता चला एकदम खाना पानी छोड़ करके पढ़ने में लगे। पढ़ाई करनी है पर सीरियस होकर, बहुत सीरियस नहीं, परेशान नहीं होना है। और क्या ध्यान रखना है बच्चे, और इस बात का ध्यान रखना है, जो भी सब्जेक्ट्स हैं, जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनकी जो कोर चीजें हैं, उनकी जो की पॉइंट्स हैं, उनके की पॉइंट्स पर काम करो। जब कुछ भी लेकर के बैठो, मान लो एनसीईआरटी लेकर के बैठे हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के बैठे हो, तो हमेशा हाईलाइटर लेकर के बैठो या एक ए फोर साइज पेपर लेकर के बैठो जिसमें तुम खुद की नोट्स बनाते चलो, क्योंकि जब तुम्हारे पेपर होंगे ना तब तुम उन्हीं की नोट्स से उन सभी चीजों को रिकॉल कर लोगे। बेटा रिवीजन का मतलब आप क्या समझते हो, दोबारा से पढ़ना गलत है बेटा। रिवीजन का मतलब होता है जो आपने पढ़ लिया है उसको फिर अपने माइंड में मेमोराइज करना या फिर ए फोर सीट में बस लिखते चले जाना कुछ भी एक एक लाइन में। इससे यह होता है तुम्हारे पूरे के पूरे आइडियाज एज अ फ्लो निकल करके आते हैं। बाद में उस पन्ने को फेंक दो, किसी काम का नहीं है, लेकिन रिवीजन का यही मतलब होता है। तो ये है आपका मूल मंत्र। और आपके लिए जो मैं करने वाला हूं वो होंगे कुछ वन शॉट्स आएंगे सभी टीचर्स की तरफ से जितने भी आपके यहां पर अड्डा में है। और अगर आप में से कोई लोग हैं जो क्या चाहते हैं, जो चाहते हैं कि मुझे तो सीधे सीधे भैया एक कोर्स बता दो जिससे मेरा काम सरल हो जाए, क्योंकि कई सारे बच्चे मुझको बोलते हैं भैया कोर्स बता दिया करो, इतना तामझाम मत बताया करो, क्योंकि अपने पास कोर्स हमेशा होते ही है, तो भी मैं अभी बता देता हूं। तो यहां पे आपका काम खत्म हो जाता है, यही आपके लिए मूल मंत्र का काम करेगा। At last like and share जरूर करना और आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और बेटा एक बात और सुनो, कमेंट जरूर करना, कि तुम्हें ये सेशन कैसा लगा, क्या हेल्पफुल था या नहीं था। और दूसरी बात ये, तुम्हारे एग्जाम्स कब से शुरू हुए इस चीज को कमेंट करना, और तुम क्या चाहते हो, है ना, तुम्हारी डिजायर्स क्या है, तुम्हारी वांट्स क्या है, वो अपने को जरूर बताना, ताकि हम क्या कर सके। तुम क्या चाहते हो, तुम वांट क्या करते हो, व्हाट डू यू वांट, ये बताओगे तो अपन उसके हिसाब से काम कर देंगे। किस चैप्टर पर तुम्हें चाहिए, इंग्लिश में किसमें चाहिए, हिस्ट्री में किसमें चाहिए, पॉल साइंस में किसमें चाहिए, जिस भी चीज में तुम्हें चाहिए तुम कॉमेंट सेक्शन में बताना। अब बात कर लेते हैं भैया किसकी, अब बात कर लेते हैं जिसकी आप मुझसे पूछा करते हो कि भैया हमको बता दो कि कौन सा बैच ले लें कि आपका काम हो जाए। तो अगर आप क्लास इलेवेंथ या class 12 के हो, ठीक है ना, वही लोगों का पेपर ज्यादा परेशान है, खासकर class 12 वाले, तो सबसे पहले अड्डा की साइट पर जाओ, अड्डा 247। आप अड्डा 247 को सर्च करोगे, सबसे ऊपर जो आ जाए उसको टच कर लो। अब यहां पर आएगा ऑल कोर्सेज का ऑप्शन, इसको ओपन करोगे तो यहां पर तुम्हारे सामने क्या खुल करके आ जाएगा, स्कूल के ट्वेल्व। अब यहीं पर तुम अगर जाओगे क्लास इलेवेंथ में तो क्लास इलेवेंथ का कोर्स भी है, class 12 के कोर्स पे आ जाओ भाई साहब। अगर तुम साइंस स्ट्रीम के हो तो इग्नाइट बैच साइंस है, अगर तुम ह्यूमैनिटीज के हो तो इग्नाइट बैच आर्ट्स है, अगर तुम कॉमर्स के हो तो इग्नाइट बैच कॉमर्स है। सभी में हम तुमको मिलेंगे, परेशानी वाली बात नहीं है। ये सारे टीचर्स एक से एक धुरंधर टीचर हैं, जाने कितने अभी तक टॉपर्स दे चुके हैं, जाने कितने बच्चों का जीवन संवार चुके हैं। तो अगर आप बात करते हो कि आप मान लीजिए क्या बोलते हैं कि ऑनर किसके हैं, ह्यूमैनिटीज के हैं, तो ह्यूमैनिटीज पे जाओ, यहां पर तुमको दिखेगा 2999, 3000 का। चिंता मत करो, ऑफर तुम्हारे लिए क्या है, यहां पर कूपन लगाओ। मेरा कूपन है आदित्य भैया का तुम्हारे एस सेवन फोर थ्री। इससे क्या होगा, तुमको कूपन जब दिया जा रहा है तो उसको अप्लाई करो। इससे ये हो जाएगा भैया कि जो कोर्स तुम्हारा 3000 का था वो 2400 का हो जाता है और 600 रुपए की तुमको क्या मिल जाती है, छूट मिल जाती है। तो इसका फायदा उठाओ। एंड एट लास्ट वही लोगों के लिए बोल रहा हूं जो लोग मुझे बहुत कमेंट करते रहते हैं भैया कैसे लें, तो इस तरीके से लेना, मैंने पूरा तरीका बता दिया, नहीं समझ में आया दोबारा रिपीट करके देख लेना। अब मैंने जैसे बोला था कमेंट जरूर करना, और भी कोई भी क्वेरी है बेटा तो जरूर बताओ। लगातार आपके लिए ये जो ह्यूमैनिटीज अड्डा है आपके लिए लगातार यहाँ के सारे टीचर्स लगातार तत्पर रहेंगे आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करने के लिए और आपकी मदद करने के लिए, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, कमेंट जरूर करना।